आजकल दोस्तों के बीच यही बात चलती रहती है कि प्यार क्या है, कहीं मुझे प्यार तो नहीं हो गया है, मुझे कैसे पता चलेगा कि वो भी मुझसे प्यार करती है। आज इन्हीं सवालों का जवाब इस वीडियो में देने जा रहा हूँ। वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि सच्चे प्यार से जुड़ी हर एक बात समझ पाओगे। नमस्ते दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel में स्वागत है। वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि आगे आने वाली हर वीडियो को जल्द से जल्द देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला फैक्ट। अगर आप किसी के बारे में बहुत ज्यादा सोच रहे हैं और उनसे जुड़ी हर एक बात कर रहे हैं तो समझ लीजिए कि आप उनके प्यार में पड़ गए हैं। आप अगर किसी से इतना प्यार करोगे तो जाहिर सी बात है कि वो भी आपके बारे में सोचने लगे होंगे। फैक्ट नंबर दो, प्यार की एक और बड़ी निशानी यह है कि अगर आप किसी को खुश देखना चाहते हैं और उनके हर एक दुख में शामिल होना चाहते हैं और उनकी छोटी सी दर्द को भी सहन नहीं कर पा रहे हो तो समझ लो आपको उनसे प्यार हो गया है। फैक्ट नंबर तीन, मनोविज्ञान के अनुसार अगर आप अपने अंदर की फीलिंग्स को छुपाना चाहेंगे तो वो उतना ही बाहर निकल के आएगा। तो आपसे यही सलाह है कि अगर आप किसी को प्यार करते हैं तो अपने अंदर के फीलिंग्स को जरूर उनके सामने शेयर करें। फैक्ट नंबर चार, आपको एक ट्रिक बता देना चाहता हूं कि अगर आपको कभी भी मौका मिले कि आप जिसको चाहते हैं उसके साथ चार कदम चल सकें तो चलते समय यह ध्यान रखना है कि आप आहिस्ते आहिस्ते चले। अगर आपके होने वाले पार्टनर अगर आहिस्ते आहिस्ते चलना पसंद कर रही हैं तो समझ लीजिए कि वो भी आपके प्यार में है। फैक्ट नंबर पाँच, प्यार की एक और अच्छी निशानी यह है कि अगर आप अपने होने वाले पार्टनर से चाट की हुई बातों को बार बार खोलकर पढ़ रहे हैं तो समझ लीजिए भाई यही प्यार होता है। फैक्ट नंबर छह, प्यार तो सभी करते हैं, लेकिन अच्छे प्यार की एक निशानी यह है कि अगर आपका होने वाला पार्टनर आपके हर सुख दुख में साथ दे रहा है और कभी भी अकेला छोड़कर नहीं जा रहा है तो समझ लीजिए कि यह एक अच्छे प्यार और अच्छे पार्टनर की निशानी है। फैक्ट नंबर सात, एक मजेदार बात भी सुन लीजिए। लड़के बहुत ही आसानी से I love you बोल देते हैं, लेकिन लड़की बहुत शर्मीली होती हैं और उनके नहीं में हाँ जरूर मिला हुआ होता है। क्यों सही कहा ना? फैक्ट नंबर आठ, प्यार तो सभी करते हैं लेकिन बहुत कम लोग ही अपने जीवन में सुख रह पाते हैं। तो सुख वही कपल रह पाते हैं जो दिन भर में थोड़ी समय भी मिले तो हंसी मजाक करते रहते हैं। फैक्ट नंबर नौ, आप अगर प्यार में होंगे तो आपको पता होगा, आप जितने भी निराश या दुखी हों, अपने पार्टनर का हाथ पकड़ के एक बार गले लग जाने से हर दुख कहाँ चला जाता है, जैसे कुछ हुआ ही नहीं था। आखिर में आप लोगों से यही कहना है कि अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो डरिए मत, अपने दिल की बातों को जरूर अपने पार्टनर से शेयर करें, जिससे अपना दिल भी हल्का हो जाएगा और आप जरूर अपने प्यार को पाने के लिए सफल होंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना।